ये Ehsaas Emergency Cash का वेब पोर्टल है जो कि pas dot gov dot P K की वेबसाइट से एक्सेस होता है। Ehsaas Emergency Cash में शफाफियत को बहुत अहमियत दी जाती है, इसीलिए हमने ये पोर्टल का इजरा किया है। ये पोर्टल पैस डॉट गव की वेबसाइट पे मौजूद है। इसके बैनर पे आप ये देख सकते हैं कि इमरजेंसी कैश टोटल के यहाँ नंबर्स हैं, फिर कैटेगरी वन के, फिर कैटेगरी टू के और यहाँ पे कैटेगरी थ्री की तफसीलात मौजूद हैं। अगर आप इमरजेंसी कैश के टैब में जाएंगे तो सबसे पहले यहाँ आपको नज़र आएगा कि कितने हकदारों को अभी तक इमदाद दी जा चुकी है। आ, और यहाँ पे आप देख सकेंगे कि कितने हकदारों को कितने पैसे दिए जा चुके हैं। पोर्टल के इस तरफ आप देख सकेंगे कि कितने हकदारों को सूबों में और वफाक की दीगर इकाइयों में कितने हकदार मौजूद हैं और यहाँ पे आप ये देख सकेंगे कि सूबों और वफाक की इकाइयों को कितने पैसे दिए जा चुके हैं। जो नीला जो पैरेलल बार है वो ये बताता है कि टारगेट क्या है और जो काला पैरेलल बार ये बताता है कि अभी तक वो टारगेट कितना अचीव हुआ है। और इस तरह इस इस तरफ भी नीला बार जो है वो टारगेट बताता है और काला बार ये बताता है कि टारगेट कितना अचीव हुआ है। तो आप हर सूबे पे जा सकते हैं, देख सकते हैं कि टारगेट क्या है, वो कितना अचीव हुआ है। ए जे के, जी बी और इस्लामाबाद में भी आप यही नंबर देख सकते हैं। अब इस पोर्टल में सिर्फ आप प्रोविंशियल ब्रेकडाउन नहीं देख सकते, बल्कि आप ये भी देख सकते हैं कि पैसे ज़िलों में और तहसीलों में कितने जा रहे हैं। आ, अगर आप नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ आपको एक सर्च बार मिलेगा। यहाँ पे आप प्रोविंस सेलेक्ट करें या वफाक की जो दीगर इकाई है जी बी, ए जे के, इस्लामाबाद भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं सबके लिए ऑप्शंस मौजूद हैं। हमने यहाँ पंजाब सेलेक्ट किया है और यहाँ पे हमने आ, कोई आ, पंजाब का कोई एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर दिया है। तो डिस्ट्रिक्ट में आप ये देखेंगे कि उसकी तमाम तहसीलें सामने आ जाएंगी और तमाम तहसीलों में आप देख सकेंगे कि कितने हकदार हैं, कितने हकदार ठहराए गए हैं, उनके अकाउंट्स में कितने पैसे हमने डिपॉजिट किए हैं, कितने लोगों ने अभी तक पैसे ले लिए हैं और कितने कितने अमाउंट विड्रॉ हो गया है। इस किस्म की शफाफियत आज तक पाकिस्तान के किसी भी समाजी तहफ़्फ़ुज़ के प्रोग्राम में इस किस्म की शफाफियत आज तक नहीं लाई गई है। तो Ehsaas Emergency Cash ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा समाजी तहफ़्फ़ुज़ का प्रोग्राम है, मगर ये पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे शफाफ प्रोग्राम भी है। अब अभी तक तो मैंने आपको बताया टोटल। अब यहाँ पे कैटेगरी वन में अगर आप जाएंगे तो सबसे पहले वो आपको बताएगा कि कैटेगरी वन की डेफिनेशन क्या है। कैटेगरी वन में वो लोग हैं जो रेगुलर एहसास किफ़ालत इनको मिलता है दो हज़ार रुपये महीना, इनको भी यकमुश्त बारह हज़ार दिया जा रहा है। आ, और आपको याद होगा कि ये वो लिस्ट है जो कि पहले बी I S P की लिस्ट होती थी और उसमें से हमने आठ लाख बीस हज़ार एक सौ पैंसठ लोग इसलिए निकाले थे कि वो वेल्थ प्रोफाइलिंग में फेल हुए थे, उनके पास या गाड़ी थी या बड़े बड़े फ़ोन के बिल देते थे आ, या उन वो एफ बी आर की हाई इनकम्स उनकी थी और इन लोगों को उससे हमने एग्ज़िट किया था। और फिर वो जो साफ़ लिस्ट थी और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ भी हमने उसमें से एग्ज़िट किए थे, जो साफ़ लिस्ट थी वो हम किफ़ालत में ले आए थे। ये वो कैटेगरी वन उस पर मुश्तमिल है और यहाँ भी आप देख सकेंगे कि कैटेगरी वन में कितने लोग किस प्रोविंस में उनको पैसा कितना जा रहा है और फिर आप हर डिस्ट्रिक्ट तहसील में भी देख सकेंगे। यहाँ आप ये देखेंगे कि यहाँ सबसे ज़्यादा जो इमदाद है वो सिंध में दी जा रही है, आ, क्यों क्योंकि ये लिस्टें बहुत पहले बनी थी। आ, और ये इस बात की अक्कासी करता है कि ये बिल्कुल ही गैर सियासी बुनियाद पे ये काम हो रहा है। कैटेगरी टू में हमने जो ये नई लिस्टें हैं और इसमें हमने सूबों का जो शेयर है वो हमने पॉपुलेशन के लिहाज से लिखा हुआ है और इसमें जो लोग जो शामिल हुए हैं वो eight one seven one S M S scheme के ज़रिए शामिल हुए हैं और उन पे डेटा एनालिटिक्स का इतलाक़ हुआ है, वो नेशनल सोशो इकोनॉमिक रजिस्ट्री से पास हुए हैं। और यहाँ भी तमाम तर तफसील दी जा रही है ज़िला और तहसील लेवल तक। कैटेगरी थ्री जो है उसकी डेफिनेशन भी हमने लिखी हुई है आ, और कैटेगरी थ्री में वो लोग हैं जो एट वन सेवन वन से भी आए हैं और वो डिस्ट्रिक्ट लिस्टों से भी आए हैं। तफसीलात यहाँ पे हमने लिखी हुई हैं।
एक प्रेजेंटेशन में भी मैंने डिस्क्राइब की थी और जो हमारे बोर्ड ने जो अप्रूव किया है, जो तरीक़ेकार, वो भी यहाँ पे शफाफियत के मद्देनज़र हमने लिखा हुआ है। कैटेगरी थ्री में भी सूबों के दरमियान जो शेयर है वो 2017 के मरदुम शुमारी के हिसाब से रखा गया है और जो डिस्ट्रिक्ट्स में जो शेयर है वो भी मरदुम शुमारी के हिसाब से रखा गया है। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि सूबों में कितने पैसे गए, सूबों में कितने पैसे गए और कितने लोग वहाँ हैं और फिर जब आप नीचे आएंगे यहाँ आप देख सकेंगे कि डिस्ट्रिक्ट्स की क्या सूरत हाल है। तो Ehsaas Emergency Cash ना सिर्फ पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा समाजी तहफ़्फ़ुज़ का प्रोग्राम है, ये शफाफियत के लिहाज से भी आ, सबसे एक मुनफरिद प्रोग्राम है।